क्या आपने कभी ऐसी लव स्टोरी सुनी है जिसमें सुबह से शाम होते होते लड़का और लड़की को एक दूसरे से मोहब्बत हो गई? और मामला जब आईएएस आईपीएस ऑफिसर का हो तो थोड़ा सा मुश्किल लगता है ना। लेकिन कहते हैं ना, प्यार वक्त देखकर नहीं होता, बस हो जाता है। और ऐसा ही कुछ हुआ टीना डाबी और आमिर के साथ। दोनों ही आईएएस ऑफिसर हैं और इनकी लव स्टोरी के बहुत चर्चे हैं। महज 22 साल की उम्र में टीना डाबी ने आईएएस ऑफिसर बनकर सबको चौंका दिया था। टीना डाबी और अतहर आमिर की लव स्टोरी की खबरों ने सोशल मीडिया पर जमकर सुर्खियां बटोरी थीं। 2015 यूपीएससी परीक्षा टॉप करने वाली पहली दलित लड़की टीना डाबी और अतहर आमिर उल शफी खान की मुलाकात मसूरी स्थित Lal Bahadur Shastri National Academy for Administration में हुई थी। 11 मई की सुबह दिल्ली के नॉर्थ ब्लॉक के department of personnel and training के दफ्तर में शाम तक वो दोनों एक दूसरे के दिल के दरवाजे पर थी और आते जाते दोनों ही एक दूसरे के दिलों में दस्तक दे चुके थे। दोनों की लव स्टोरी में ट्विस्ट जब आया, जब अतहर आमिर के मुस्लिम होने के कारण कई लोगों ने टीना और अतहर के रिश्ते पर सवाल उठाए। आपको बता दें कि इस जोड़े की शादी से हिंदू महासभा नाम का संगठन खुश नहीं था। इसके बाद सोशल मीडिया पर इन्हें ट्रोल किया जाने लगा, कई सारी बातें की जाने लगी, कई लोगों ने इन दोनों की शादी का विरोध किया, लेकिन इन लोगों ने अपने रिलेशन को कभी नहीं छुपाया और खुलकर सबके सामने अपने प्यार का इजहार किया। और फिर एक बार ट्रोलर्स को जवाब देते हुए टीना डाबी ने कहा कि मैं एक इंडिपेंडेंट वुमन हूँ और आमिर मेरे साथ और मैं उनके साथ बहुत खुश हैं, हमारे माता पिता भी खुश हैं, लेकिन हमेशा कुछ लोग होते हैं जो दूसरे धर्म के लोगों के साथ डेटिंग करने पर नेगेटिव कमेंट करते हैं। ऐसे लोग सिर्फ पाँच प्रतिशत ही हैं और अधिकतर लोग इससे खुश हैं। और आखिरकार तमाम लोगों को जवाब देते हुए आमिर और टीना शादी के बंधन में बंध गए और आज तक साथ हैं।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.